हेलो जी, वेट लूज़ की जर्नी के साथ साथ हमें अपने फेस का भी ध्यान रखना है। तो यहाँ पर मॉर्निंग हो चुकी थी, तो जैसे ही मैं सो गई उठी तो मुझे लगा कि मेरा चेहरा डल डल सा हो गया है। तो वहाँ पर आ गया था मेरा दूध, तो दूध लेना है हमें भैंस का। तो इसमें मैंने उतार ली थी थोड़े से झाग, तो मैं इसे अपने चेहरे को करूँगी पूरा क्लीन। तो यहाँ पर मैंने ले ली थी कॉटन, इससे मैं पूरा चेहरा क्लीन करूँगी। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ। तो हम दूध क्या होता है कि हमारे स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है मिल्क, तो इसलिए हमें इसे डेली भी हम इसको अप्लाई अपने चेहरे पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना पूरा चेहरा अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है। इसके बाद मैं आपको अगला प्रोसेस बताती हूँ। तो यहाँ पर हम लेंगे एक टमाटर, टमाटर को करेंगे बीच में से कट। कट करने के बाद हम इसका रस भी निकाल सकते हैं प्लेट के अंदर अपने चेहरे पे एक लेयर जमाने के लिए, लेकिन नहीं, मैं इसको ऐसे ही अप्लाई करूँगी क्योंकि सुबह के टाइम इतना टाइम नहीं होता है, काम ज़्यादा हो जाता है। तो मैंने फटाफट से अपने चेहरे पे अप्लाई करना शुरू कर दिया है। इसको हल्के हल्के हाथ से हमें रब करना है, पूरे चेहरे पे तब तक करते रहना है जब तक एक लेयर ना जम जाए। तो यहाँ पर मेरी मसाज हो गई है। इसके बाद हमें पाँच मिनट के लिए इसे छोड़ देना है। अब हमें फिर से दोबारा से लेना है अपना मिल्क, जो हमारा मिल्क बच गया था। तो हमें कॉटन यूज़ नहीं करनी है, इस बार हमें फिंगर से ही अपने पूरे चेहरे पर दूध को अप्लाई करना है। जो हमारी टमाटर की लेयर लगी हुई थी वो सूख गई है, तो दोनों को मिक्स करके अच्छी तरह से हमें पाँच मिनट तक करना है यहाँ पर मसाज। तो मसाज पूरी ही जगह पर मतलब अच्छी तरह से हमें करनी है। यहाँ पर मेरी मसाज भी कंप्लीट हो चुकी है। इसके बाद मैं करूँगी अपना चेहरे को वॉश। वॉश करने के बाद आप देख सकते हैं कि मेरे चेहरे पे काफ़ी ग्लो आ गया है, तो आप भी इसको अप्लाई कर सकते हैं। हेलो जी, कैसे हैं आप सब? मेरे न्यू व्लॉग में आप सबका स्वागत है। और आज मेरी तबीयत थोड़ा ठीक है तो मैं दोबारा से अपने वही रूटीन पे आ जाऊंगी। और मैंने आज अपनी एक्सरसाइज भी की है क्योंकि तीन से चार दिन तक का गैप हो गया था मेरी एक्सरसाइज में, तो आज मैंने एक्सरसाइज भी अपनी की है, कंप्लीट हो गई है मेरी एक्सरसाइज। और मैं नहा के रेडी भी हो चुकी हूँ। मैंने अपना खाना भी बना दिया है क्योंकि वो लंच लेके गए थे मेरे हस्बैंड। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ अपना एक्सरसाइज के बाद पानी। एक एक गिलास गर्म पानी तो मैंने सुबह ही ले लिया था, लेकिन मैं अब ले रही हूँ यहाँ पर मेथी का पानी। आज मैंने इस पानी के अंदर डाली है मेथी और दालचीनी। मैंने दोनों चीज़ों का मिश्रण करके ये इस पानी को तैयार किया है। और ये पूरा गिलास था, अब ये आधा रह गया है। जब ये उबल के आधा रह गया तब मैंने इसको छाना है। अब मैं इस पानी को पीऊँगी। और आप भी डेली ही अपना ये पानी चेंज भी कर सकते हैं, कभी आप किसी और चीज़ का, कभी किसी और चीज़ का। ये काफ़ी हमारे वेट लूज़ में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और मैं अक्सर ये पानी पीती हूँ। चाय मैंने अब बिल्कुल छोड़ दी है क्योंकि चाय की जगह मैं अब लेती हूँ ग्रीन टी वगैरह ले लेती हूँ, या फिर ऐसा ही कोई अपना टॉनिक बना लेती हूँ कुछ भी, लेकिन अब मैंने चाय बिल्कुल छोड़ दी है।
काम के साथ साथ हमें खुद पे भी ध्यान रखना है। आजकल लेडीज़ क्या करती हैं कि वो अपने पे ध्यान नहीं देती हैं, वो काम में ही इतना मग्न हो जाती हैं कि अपने ऊपर ध्यान देना ही बंद कर देती हैं। तो प्लीज़ अपने ऊपर ध्यान दीजिए, पसंद के कपड़े पहन लो, लेकिन अगर पसंद का खाना खाओगे तो वज़न नहीं घटा पाओगे। तो हमें इसी बात का ध्यान रखना है कि हमें हल्का खाना खाना है और पानी पे हमें फोकस बना के रखना है।
ये तो मेरा वेट अब 65 हो चुका है, पहले मेरा 85 था, फिर मेरा 76 हो गया था, अब मेरा 65 है। लेकिन मुझे इससे कम मुझे अपना वेट नहीं करना है, इतना ही रखना है। लेकिन इसको मेंटेन करने के लिए तो ये सब करना ही पड़ेगा। हमारा रसगुल्ले को मन करता है तो हम उसके साइड से एक छोटी सी बाइट खा सकते हैं, पूरा रसगुल्ला खाने की हमें ज़रूरत नहीं है, तो पूरा रसगुल्ला मत खाइए, जीभ का ही तो स्वाद होता है, सेहत तो हमारी ही ख़राब होती है।
मेथी और दालचीनी के पानी को हो गया था आधा घंटा, तो यहाँ पर मैंने अंजीर भिगो के रख दी थी रात को ही। तो मैं अब लूँगी अंजीर और मैंने एप्पल कट कर लिया है। तो ये है मेरा सुबह का नाश्ता, तो मैं अब ये लूँगी। और सबके लिए मैंने खाने में आज बनाए थे चावल और चने और रोटियाँ बना के रख दी थी, तो सभी लोग ये खा रहे हैं। जब देवांश खुद खाना लेता है ना तो किचन में कहीं ना कहीं गिरा ही देता है। तो आप देख सकते हैं सारे में ही इसने चावल चावल कर दिए हैं। तो मुझे अब पूरा किचन ही यहाँ से क्लीन करना पड़ेगा। <laughs> इसका अक्सर यही काम होता है। और यहाँ पर मैंने भी अपने थोड़े से चने उठा के रख लिए थे, जो बॉईल हुए थे उनमें से मैंने कुछ चने निकाल लिए थे, तो उसमें मैंने प्याज को कट किया है और मैं यहाँ पे खाऊंगी चबा चबा कर। लेकिन मेरा पेट नहीं भरा था तो मैंने यहाँ पर बना लिए थे अपने पालक और बेसन के चीले। तो मैंने फटाफट से अपने बेसन और चीले बनाए हैं क्योंकि मुझे जाना था पार्लर। तो मैं पार्लर जाने के लिए हो गई हूँ तैयार, पहुँच गई हूँ मैं पार्लर। तो यहाँ पर मुझे कराना था अपना पेडिक्योर, तो मैं उसी का वेट कर रही हूँ कि कब मेरा पेडिक्योर शुरू हो। तो मैं आपको इतने दिखाती हूँ पार्लर का व्यू। तो यहाँ पर मेरा पेडिक्योर होना हो गया है शुरू। तो इसके बाद मैं आ गई थी घर पर। तो यहाँ पर आ गया था मेरा भाई, भाई लेके आया है आज अपनी शादी का कार्ड। तो आज शादी का कार्ड आज गया है और मैंने अपने भैया के लिए बनाई है यहाँ पर मैक्रोनी, उसे मैक्रोनी बहुत ज़्यादा पसंद है। और ये है उसका कार्ड। तो सभी लोग आमंत्रित हैं मेरे भैया की शादी में, मेरे भाई की शादी में ज़रूर ज़रूर आना। तो यहाँ पर कार्ड देने के बाद वो जाने के लिए बोलने लगा, तो हम उससे बाय करने के लिए नीचे गए थे।
ठीक है, बाय।
तो फटाफट से ऊपर आ गई हूँ। फिर ऊपर आने के बाद मैंने किया है स्नान, क्योंकि काफ़ी गर्मी लग रही थी मुझे। पार्लर से जब मैं आई थी रास्ते में काफ़ी गर्मी हो रही थी, दो तीन दिन से तो है ही, तो इसलिए मैंने फटाफट से स्नान किया और मैं बैठ गई हूँ अपनी मशीन लेकर। जब भी मुझे खाली टाइम होता है तो मैं सोचती हूँ कुछ ना कुछ कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मेरे कुछ कपड़े जो थोड़े बहुत फट जाते हैं या फिर मुझे कुछ अलग से कुछ बनाना होता है तो इसलिए मैं अपनी मशीन रख लेती हूँ। और यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ ये टॉप, ये है बुनों का टॉप। यहाँ से ये थोड़ा सा फट गया है लेकिन वो इसका पीछा नहीं छोड़ती है क्योंकि उसको बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल होता है गर्मियों में। तो मैंने भी ठान ही लिया है कि मैं भी इस पर कुछ करके ही रहूँ।
मुझे पता नहीं है इसको क्या बोलते हैं, मैं मैंने सुना था कि मैंने मुझे तो किसी ने बताया था कि इसको पेज बोलते हैं। दुकान पे जाना और वहाँ पे बोलना कि पेज दे दो जो कपड़ों के ऊपर चिपका देते हैं, जो कपड़ा फट जाता है। तो मेरा यहाँ से ये कपड़ा फट गया था, ये भूमि का टॉप है,
ये फट गया था, लेकिन वो क्या है कि इसको नहीं छोड़ती है। चाहे वो कोई भी कपड़े छोड़ दे, लेकिन इसको पहनना नहीं छोड़ती है। बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है तो गर्मी में इसको पहनना नहीं छोड़ती। तो मैं, मैंने भी ठान ही लिया था कि मैं भी चलो इसे ठीक करके रहूँगी। तो मैं मार्केट जाके इसे लेके आई थी, रोज़ था पूरा। तो मैंने नीचे की डंडी वगैरह सब कट करके सिर्फ़ रोज़ रोज़ लिया था और इसको इसके ऊपर रखा और जहाँ से ये कटा हुआ था, वहाँ पे मैंने एक पुराना कपड़ा लगा दिया था और ऊपर से इसको लगाया और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा गर्म, तेज़ गर्म थी मेरी प्रेस, मैंने उसको इसके ऊपर चला दिया और ये बहुत अच्छी तरह से चिपक गया है। ये छूटेगा भी नहीं, चाहे हम इसको कितना भी वॉश कर लें, कुछ भी कर लें। तो देखिए कितना अच्छी तरह से चिपक गया है। आप मार्केट में जाओगे तो आपको काफ़ी सुंदर सुंदर डिज़ाइन में एक बहुत प्यारे प्यारे कलरफुल और आपको एनिमल्स में, वेजिटेबल्स में किसी में भी मिल जाएँगे। आप किसी भी कपड़े पे कुछ भी लगा सकते हैं। और मुझे ये पसंद आया था रोज़ तो मैं ले आई, तो मैंने इस पर लगा दिया। लेके तो मैं अपने सूट के लिए आई थी, लेकिन मैंने इसके टॉप पे लगा दिया, अच्छा लग रहा है। तो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताना। दोपहर का खाना मेरा बन चुका है और मेरे डाइट प्लान के मुताबिक मैंने क्या क्या बनाया है मैं आपको बताती हूँ। तो ये है मेरा खाना, तो मैंने इसमें बनाया है, आप देख सकते हैं मैंने इसमें चावल बनाए हैं और ये है मेरा खीरा और यहाँ पे मैंने दही ली है मसाले वाली और ये मैंने एक चपाती और यहाँ पे मैंने बनाई है अपने लिए दाल। तो ये है मेरा आज का खाना दोपहर का, तो मैं यही सब अपना खाऊंगी। और ये देखो इतनी सारी बुक्स रखी हुई हैं। आज हमने अलमीरा ली है एक, ये जो आपको दिखाई दे रही है लंबे वाली, ये अलमीरा ली है हमने। इसमें मेरे को ये सब सेट करनी है सारी बुकें, तो ये भी आज का मेरा टारगेट रहेगा कि मुझे सारी बुकें इस अलमारी के अंदर शिफ्ट कर देनी है। और अभी मैं फ़िलहाल के लिए खाऊंगी अपना खाना। खाना हमें ऐसे ही आलती पालती लगा के ही खाना है और खाना चबा चबा के ही खाना है। हम एक रोटी खाएंगे और इसकी एक एक बाइट को हमें इतनी इतनी बाइट लेनी है छोटी छोटी, और इसको हम 25 बार हम चबा के खाएंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि हमने 4 से 5 रोटी खाई है। दाल की क्वांटिटी हम बढ़ा सकते हैं, हम एक कटोरी से 2 कटोरी भी ले सकते हैं। तो हमें यही ध्यान रखना है अपना, और यही हमारा टारगेट है कि हमें रोटी कम खानी है और दाल सब्जी जो भी हमारी बनती है, सैलेड वगैरह, फ्रूट्स वगैरह, वो हमें ज़्यादा से ज़्यादा लेना है। और पानी की मात्रा हमें बहुत ज़्यादा करनी है। पानी जितना ज़्यादा पानी पियोगे उतना ही हमारा हमारी जो बॉडी है बहुत हल्की महसूस होगी आप सबको। तो ये है आज का मेरा दोपहर का खाना। तो चलिए आइए आप भी मेरे साथ खाइए खाना। कुछ लोगों का मानना होता है कि खूब खाओ पियो, जब तक हम जीवित हैं हमें खूब खाना पीना चाहिए, एक ही तो जीवन मिला है। लेकिन भैया हमें जीने के लिए खाना है, हमें खाने के लिए नहीं जीना है। इस बात का आपको ध्यान रखना है कि हमें जीने के लिए खाना है।
खाना मेरा हो गया है तो खाने के बाद मैं करूँगी अपना टारगेट पूरा, जो मैंने अभी आपको बताया था कि मुझे बुक सारी अलमीरा के अंदर पहुँचानी है। खाना खाने में देखो टाइम तो लगेगा, जब हम चबा चबा के खाएँगे तो टाइम तो लगेगा ही। तो लेकिन उससे फ़ायदा भी तो है, अपना ही तो फ़ायदा है। लेकिन उससे पहले हमें अपना सारा काम ख़त्म कर देना चाहिए कि अब देखो हम खाना खाने बैठ रहे हैं तो 20 से 25 मिनट तो हमें लगेंगे ही लगेंगे खाना खाने में। तो उससे पहले हम, मैंने सबको अपना खाना भी दे दिया है और अपना सारा काम फिनिश कर दिया है। कोई भी ऐसा नहीं है जो मुझे बीच में आके डिस्टर्ब करेगा तो मैं अपना खाना आराम से 20 मिनट या 25 मिनट में खा लूँगी। तो इतना तो टाइम देखो हमें चाहिए भी। वैसे तो मैं बहुत जल्दी खाना खा लेती हूँ, बहुत ही जल्दी खाना खा लेती थी मैं, लेकिन ये हमारा मोटापे का कारण था कि हम क्या करते हैं, लेडीज़ फटाफट से दो रोटी उठाई और फटाफट से हमने खाई और अपने काम पे लग गए। ये हमारे मोटा होने का सबसे बड़ा कारण है, इसलिए हमें चबा चबा के ही खाना खाना है। बुक मेरी लग चुकी हैं सारी और ये देखो ये निकली है उसमें से पुरानी बुकें। लेकिन पता नहीं क्यों मुझसे ना अब कबाड़ी को नहीं दी जाती मुझे इस, क्योंकि इसमें ना बच्चों की यादें छिपी रहती हैं, ये सारी उनकी कॉपियाँ हैं, सभी में उसने राइटिंग की हुई है, हिंदी इंग्लिश सभी में कुछ ना कुछ बनाया हुआ है। मुझे बिल्कुल बहुत दुख होता है जब मैं कबाड़ी को देती हूँ या किसी को देती हूँ। तो मुझे आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप पुरानी बुकों का क्या करते हैं। गर्मी बहुत ज़्यादा है और गर्मी की वजह से हालत सबकी ख़राब है और मैंने यहाँ पर बनाया है अपना पोहा शाम को चार बजे, क्योंकि मुझे चाय का मन था तो चाय तो मैं पीऊँगी नहीं तो मैंने अपना पोहा बनाया है। पोहे के अंदर मैंने डाले हैं चने, उबले हुए चने। मैंने इनको उबाल लिया था सुबह ही तो मैंने उबले हुए चने डाले हैं तो मैं ये पोहा खाने वाली हूँ अब। मेरी जो वेट लूज़ की जर्नी चल रही है, उसमें काफ़ी लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं और मेरी वीडियो को देख भी रहे हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद उन सभी का जो इस चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं। जैसे मैं कर रही हूँ, वही एक्सरसाइज वो सब भी कर रहे हैं, इसी तरह से वो खा रहे हैं। तो आपको भी काफ़ी फ़ायदा होगा इस बात की मैं पूरी गारंटी लेती हूँ। और आप इसी तरह से कंटिन्यू अपने एक्सरसाइज को और खाने के रूटीन को बना के रखिए, कभी भी आप मोटे नहीं हो पाओगे और हमेशा ही आप फिट एंड फाइन रहोगे। अब मेरा वेट 65 हो चुका है, लेकिन अब मुझे क्या है कि इससे कम नहीं करना है 65 से, क्योंकि मेरी लेंथ अच्छी है, लंबाई अच्छी है तो मुझे इतना ही रखना है अपना, और इससे ज़्यादा भी नहीं करने, बढ़ने देना है मुझे 65 तक ही मुझे रखना है तो मैं इसलिए अपना वेट इस, इतना ही रखूँगी और।
आज मैं सुबह एक्सरसाइज नहीं कर पाई थी तो मैं शाम को अपनी एक्सरसाइज पूरी कर रही हूँ और आधा घंटा एक्सरसाइज करनी है। सुबह करो, दोपहर करो, शाम को करो, बस सिर्फ हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमें तीन से चार घंटे हमारा पेट खाली होना चाहिए, हमने कुछ खाया ना हो तो हम किसी भी टाइम अपनी एक्सरसाइज कर सकते हैं। तो वही मैंने इसीलिए अपनी एक्सरसाइज शाम को की है और आप देख सकते हैं कि मैंने जोत भी जला दी है और सबको खाना भी दे दिया है। मैं इस टाइम खाना नहीं खाऊंगी क्योंकि मैं सिर्फ थोड़ा सा दलिया लूँगी। मैंने दलिया बना के रखा हुआ है अपना, तो मैं नमक का दलिया लूँगी अपना, वो भी सिर्फ एक कटोरी, इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं लूँगी। और मैं काफ़ी दिन बाद एक्सरसाइज मैंने की है, चार से मतलब पाँच से छः दिन हो गए हैं मुझे एक्सरसाइज नहीं मैंने की थी। मैंने आपको बताया था कि मुझे फीवर हो गया था, तो लेकिन मेरा खाने का रूटीन वही था। आज मैंने एक्सरसाइज अपनी कंप्लीट की है और मैंने कल भी एक्सरसाइज की थी। यहाँ पर आ गया है मेरा खट्टा मीठा गोला, लेकिन मैं नहीं खाऊंगी क्योंकि मेरी तो वेट लूज़ की जर्नी चल रही है। ये है देवांश का, लेकिन मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है तो मैं इसमें से थोड़ा सा खाऊंगी। मैंने वैसे भी आप सबको भी बोला हुआ है कि अपने मन को नहीं मारना है, सब चीज़ें खानी है, लेकिन उसकी क्वांटिटी थोड़ी कम कर देनी है। खाना सब है, ये नहीं कि आपका रसगुल्ले को मन कर रहा है तो आप रसगुल्ला ना खाएं, उसमें से थोड़ा सा खा लें, पूरा रसगुल्ला ना खाएं। या लड्डू को मन है तो लड्डू भी थोड़ा सा खा लें, पूरा ना खाएं। इसी तरह से मेरा ये है। तो मैं इसमें से थोड़ा सा खाऊंगी एक चम्मच, ताकि मेरा मन भी रह जाए और मेरा टेस्ट भी हो जाएगा। तो चलिए मैं तो अपना स्वाद लेती हूँ खट्टे मीठे गोले का, और इसी के साथ मैं अपने ब्लॉग का यहीं पर एंड करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट ज़रूर करें। बाय बाय, और अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, परिवार के साथ रहें।